हेलो दोस्तों, Soch Grahani Ki में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, रोज की तरह आज भी मैं लेकर आई हूँ बहुत काम का वीडियो। इस वीडियो में बताने जा रही हूँ ऐसे उपयोगी टिप्स जो कि आप पहली बार देखेंगे और इन सारे टिप्स का इस्तेमाल करने के बाद घर के काम काफ़ी हद तक आसान हो जाएगा। साथ ही साथ इन सारे टिप्स पर एक रुपये के एक्स्ट्रा खर्च नहीं होने वाला है। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला यूज़फुल टिप्स है चाय पत्ती। बची हुई चाय पत्ती को हम सभी वेस्ट समझ के फेंक देते हैं। आज की इस वीडियो में चाय पत्ती का ऐसा यूज बताने वाली हूँ जो आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है। चाय पत्ती का यूज केवल चाय बनाकर पीने के लिए नहीं होता है, चाय पत्ती को बहुत तरह से यूज किया जा सकता है। तो सबसे पहले गैस पर रखेंगे एक बर्तन और उसमें डाल देंगे दो ग्लास पानी और इसी पतीले में हमें डाल देना है चाय पत्ती। बचे हुए चाय पत्ती डाल देने के बाद इसे एक से दो उबाल आने तक गर्म कर लेंगे। अब ये देखिए, इसमें उबाल आ चुका है और चाय पत्ती डालने से इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब इस स्टेज पर आप गैस को बंद कर दें। बंद करने के बाद एक लेंगे बड़ा सा बर्तन और इस पानी को छान लेना है। छानने के लिए चाहिए छन्नी। छन्नी देख सकते हैं बार बार गिर जा रहा है, तो इसके लिए हम सब्जी चलाने वाला छोलनी यूज करेंगे जो सभी घर में आसानी से मिल जाता है। और उसके बाद छन्नी को कुछ इस तरह से रखेंगे। उसके बाद पानी को अच्छे से छान लेना है। दोस्तों, टिप्स तो बहुत छोटा है लेकिन बहुत ही काम का है। अब आप देख सकते हैं इस पतीले में चाय पत्ती बची हुई, इसे वेस्ट समझ कर हमें फेंकना नहीं है, इसे ठंडा करके पौधों में डाल सकते हैं। अब इस चाय पत्ती वाले पानी में डाल देंगे आधा चम्मच डिटर्जेंट पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह तैयार हो चुका है बहुत बढ़िया सा सॉल्यूशन। हम सभी के घरों में तो कांच के बर्तन होते ही हैं, ग्लास, कप। कुछ दिन के बाद उसकी चमक चली जाती है। तो दोस्तों, यह टिप्स बहुत ही यूज़फुल है। कांच के बर्तन को चाय पत्ती वाले पानी में डाल दें। जैसा कि आप इस कप को देख सकते हैं, इसमें कोई चमक नहीं है, बिल्कुल ये गंदा दिख रहा है। तो इस कप को भी चाय पत्ती वाले पानी में डाल देंगे। अब इस कांच वाले बर्तन को चाय पत्ती वाले पानी में हर तरफ से घुमा घुमा कर उसे भिंगा देना है। अब बर्तन साफ करने वाला जूना लेकर ग्लास को अच्छे से धीरे धीरे से साफ़ कर लेंगे। ये बहुत आसानी से साफ़ हो जाता है, कोई भी इसमें मेहनत नहीं पड़ती है। इस सोल्यूशन से साफ़ करने में ना ही तो हमें दबाने की ज़रूरत पड़ती है और ना ही तो हमें रगड़ने की ज़रूरत पड़ती है। बस जूने को हल्के हाथों से घुमाते जाना है और बहुत बढ़िया से चमक जाएगा। एक बार इस सोल्यूशन को तैयार कर लेना है, फिर घर में जितने भी कांच के बर्तन हैं वो सभी को आप बहुत आसानी से साफ़ कर सकते हैं। देखिए अब ग्लास को देख सकते हैं कितना बढ़िया से चमक चुका है।
तो दोस्तों, यह टिप्स आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। आप इस कप को देख सकते हैं, पहले ये कैसा था और अब ये कैसा हो चुका है। तो आप एक बार इस यूजफुल टिप्स को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इस बची हुई चाय पत्ती के पानी को ठंडा करके स्प्रे बोतल में रख दें और पौधों पर स्प्रे करें। यह फर्टिलाइज़र का काम करेगा, पौधों में बहुत ज़्यादा ग्रोथ होगा। नेक्स्ट टिप बहुत ही खास है। क्या आप जानते हैं नमक और कैंची का कोई हैक्स हो सकता है? इस टिप्स के बारे में कितने लोग जानते थे, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि कैंची का धार ख़त्म हो जाता है। जब इसको हम कपड़ा काटने में या किसी और चीज़ को यूज करते हैं काटने में, तो वो कटता नहीं है। कभी-कभी कैंची का धार तेज कराना हम सभी भूल जाते हैं और हमें कैंची का ज़रूरत अचानक पड़ती है। उस समय आप इस टिप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके लिए चाहिए हमें नमक। नमक जिसे हम सब्जी दाल में डालते हैं वही नमक चाहिए। और नमक तो हम सभी के घर में बहुत आसानी से मिल जाता है। तो हमें करना क्या है, नमक के डब्बे में कैंची को कुछ इस तरह से कट करते चले जाना है, यानी नमक के डब्बे में कैंची को डालकर चलाते जाना है। हमारे डब्बे में नमक कुछ कम था, इस चलते हमने उसे टेढ़ा कर दिया है। अगर डब्बे में नमक भरा रहेगा तो डब्बा सीधा करके भी आप कैंची चला सकते हैं। इस तरह नमक में आप दो से तीन मिनट तक चला लें। आप देखेंगे कि कैंची का जो धार है वह तेज़ हो जाएगा। हमें बाहर जाकर कैंची धार तेज़ कराने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। जो कपड़ा पहले कट नहीं रहा था, आप देख सकते हैं कि वह कपड़ा कितना आसानी से कट जा रहा है। तो दोस्तों, यह छोटा सा टिप्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला यूजफुल टिप्स है सिंक को लेकर। जब हम सभी रातों में सिंक को अच्छे से साफ़ कर लेते हैं, उसके बावजूद भी आप देखेंगे कि इसमें से बैड स्मेल आते रहता है और सिंक के जाली से कॉकरोच या छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े आ जाते हैं। तो दोस्तों, यह टिप्स हंड्रेड परसेंट कारगर है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए हमें चाहिए एक गिलास पानी और लेंगे डेटॉल। डेटॉल सभी के घरों में बहुत आसानी से मिल जाते हैं, क्योंकि हम सभी डेटॉल तो अपने घर पर रखते ही हैं। डेटॉल के अंदर पावरफुल कीटनाशक गुण होता है। हम सभी जानते हैं कि डेटॉल क्लीन करने में और कीटाणुओं को ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा ही कारगर है। एक गिलास पानी में एक ढक्कन डालेंगे डेटॉल लिक्विड और इसी गिलास में डाल देना है एक्सपायरी पाउडर। आप कोई भी पाउडर ले सकते हैं जो आपके घर में है, सो पाउडर इसमें डाल सकते हैं। यह एक स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन बनकर तैयार हो चुका है। इसका स्मेल बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है और यह कारगर सोल्यूशन भी है। तो इसे डाल देंगे सिंक वाले जाली में। इससे पाइप के अंदर जो भी कीटाणु होंगे सारे ख़त्म हो जाएंगे, साथ-साथ बैड स्मेल भी ख़त्म हो जाएगा। सिंक में डेटॉल पानी डालने के बाद अब हम ले लेंगे पाउडर और पाउडर को ड्रीम वाले एरिया में बहुत अच्छे से डाल देना है।
सिंक में पाउडर डालने से बैड स्मेल सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे और यहाँ किचन में खुशबू वाला स्मेल आना शुरू हो जाएगा। तो आप एक्सपायरी पाउडर को वेस्ट समझकर फेंके नहीं, इसका बहुत बढ़िया सोल्यूशन बनकर तैयार हो जाता है। और इसी पाउडर पर डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर। अब इन दोनों का मिक्सचर इतना स्ट्रांग हो जाता है कि जो भी कीड़े मकोड़े होंगे यहाँ से बिल्कुल ही गायब हो जाएंगे, क्योंकि इसका स्मेल वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और किचन में ना ही कीड़े मकोड़े आएंगे और इसकी खुशबू भी बहुत बढ़िया आएगी। कभी-कभी मिक्सी का जार का जो रबड़ है, वाशर होता है, वह धीरे-धीरे लूज़ हो जाता है और अच्छे से सेट नहीं हो पाता है, जिसके कारण जब भी हम उसे मसाला पीसने के लिए यूज करते हैं तो कुछ छींटे बाहर भी निकलने लगते हैं और इसे हम सभी मार्केट जाकर ठीक कराना भूल जाते हैं। तो ऐसे में आप इस टिप्स को आप यूज कर सकते हैं। हमारे घरों में बहुत आसानी से मिल जाते हैं रबड़। तो हमें दो रबड़ ले लेना है और उसे मिक्सी के जार का जो ढक्कन है उस पर कुछ इस तरह से सेट कर देना है। ये रबड़ वाशर का ही काम करता है और ये बहुत अच्छे से वाशर को चिपका कर रखेगा, वो निकलने नहीं देगा, लूज नहीं होने देगा और जिसके कारण जब भी आप मसाला पीसेंगे तो वो छींटे बाहर नहीं आएंगे। इसे ढक्कन है वो बहुत बढ़िया से सेट हो जाता है। इस तरह से रबड़ लगाकर आप अपना काम बहुत आसानी से कर सकते हैं। जैसे आपको मसाला पीसना हो, चटनी पीसना हो, बिना टेंशन बिना डर के आप इसे यूज कर सकते हैं और ना ही मसाले के छींटे पड़ेंगे ना ही चटनी के छींटे पड़ेंगे। ये बहुत बढ़िया से काम करने लगता है। या फिर मिक्सी के ढक्कन को ठीक करने के लिए घर में रखे हुए बैलून का भी आप यूज कर सकते हैं। घर में कोई भी बैलून पड़ा हो, नया पुरान कोई भी हो, तो उसे हमें क्या करना है, उसे उचित तरह से दोनों साइड हमें कट कर लेना है और ये रबड़ की तरह ही तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह से यह तैयार हो चुका है और इसे मिक्सी के जार के ढक्कन में वाशर के साथ इस तरह से सेट कर देना है। इससे भी वाशर है जो चिपक जाएगा, वह लूज़ नहीं रहेगा और निकलेगा नहीं और इससे भी आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। मिक्सी का जार का जो ढक्कन का जो रबड़ है वह देखिए कितने अच्छे से सेट हो चुका है। यह बैलून के रबड़ से चिपक चुका है और बिल्कुल भी यह बाहर नहीं निकलेगा। तो बिना कोई खर्च के इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगला टिप्स है मिक्सी को लेकर। अक्सर हम सभी मिक्सी को किचन में ही रखते हैं और किचन में रखने के वजह से जब हम सभी किचन में खाना बनाते हैं तो कहीं ना कहीं किचन में जो भाप निकलता है उसे मिक्सी का जार चिपचिपा हो जाता है और इसे हम सभी पानी से साफ़ नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए बहुत बढ़िया टिप्स है, हम सभी के घरों में मिल जाता है पाउडर। तो हमें ले लेना है पाउडर और इसे मिक्सी के जार पर कुछ इस तरह से छिड़क देना है। तो आपके पास जो भी पाउडर अवेलेबल हो उससे आप अपने मिक्सी जार को बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं।
अगर एक्सपायरी पाउडर भी होगा तो उससे भी यह बहुत बढ़िया से साफ़ हो जाएगा। पाउडर को अच्छे से छिड़क लेने के बाद एक साफ़ कपड़ा लेंगे और उसे साफ़ कर लेंगे। इसे मिक्सी में जो भी चिपचिपापन होगा वो सारा के सारा बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा। वैसे हम सभी जानते हैं कि मिक्सी को हम सभी पानी से डालकर बहुत अच्छे से वॉश नहीं कर सकते हैं, इसे हमें ड्राई ही साफ़ करना पड़ता है। तो यह टिप्स बहुत ही काम का है। बस ड्राई पाउडर को मिक्सी के जार पर अच्छे से छिड़क देना है और साफ़ कपड़े से हल्के हाथों से इसे साफ़ कर लेना है। ये बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। और इसे साफ़ करने के लिए ना ही तो हमें पानी की आवश्यकता पड़ेगी, ना ही सरफ या फिर और किसी भी चीज़ की। अब आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से साफ़ और क्लीन हो चुका है। तो दोस्तों यह टिप्स बहुत छोटा है लेकिन एकदम परफेक्ट है। अगला हैक्स भी बहुत ही काम का है। इस टिप्स को देखने के बाद आप भी बिंदी के खाली रेपर को फेंकेंगे नहीं, उसे भी बहुत ही हिफाजत से रखना शुरू कर देंगे। दोस्तों जब भी बिंदी ख़त्म हो जाती है तो इस पैकेट को हम सभी बेस्ट समझकर फेंक देते हैं, लेकिन यह बिंदी का जो पैकेट होता है यह बहुत ही यूज़फुल होता है। बिंदी का यह खाली पैकेट हमारे काफ़ी समय और पैसे दोनों का बचत करता है। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों हमें चाहिए कोई भी टेप जो घर में आपका अवेलेबल टेप हो उसे आप ले लीजिए और लेने के बाद इस टेप को हमें कट कर लेना है। अब इस टेप को बिंदी का जो पैकेट है उस पर इसे हमें चिपकाना है, लेकिन ध्यान रखना है बिंदी के पैकेट के वन साइड ही हम इसे टेप को चिपका देंगे। आप देख सकते हैं बिंदी के दोनों तरफ इसका जो मुंह है वह खुला है, लेकिन एक तरफ इसे हमें लॉक कर देना है इस टेप की मदद से। दोस्तों इसे तैयार करने के लिए हमें एक्स्ट्रा खर्च की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जबकि ऐसे ही कुछ वस्तुओं को हमें खरीदने के लिए काफ़ी पैसे खर्च करने पड़ते हैं। इस तरह से टेप को हमने अच्छे से चिपका दिया है और एक तरफ से लॉक कर दिया है और एक तरफ देखिए इसका मुंह खुला हुआ है। अब यह एक पैकेट की तरह बनकर तैयार हो चुका है। तो दोस्तों हम सभी के घर में बहुत सारे ऐसे कार्ड होते हैं, क्रेडिट कार्ड होते हैं, बहुत सारे ऐसे कार्ड होते हैं जो जहाँ तहाँ हम सभी से रखा जाता है और हमें मिलता नहीं है। हमारा काफ़ी समय उसे ढूंढने में व्यस्त हो जाता है। तो वैसे में ये सारे कार्ड को अगर हम इस तरह इस पैकेट में रख दें तो सारे कार्ड एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे और हमें आसानी से मिल जाएंगे। ये सारे कार्ड रखने के लिए जो मार्केट में पैकेट आते हैं वो काफ़ी महंगे होते हैं, उससे भी बहुत सारे पैसे खर्च करने पड़ते हैं, जबकि बिना खर्च के हम इस तरह से घर में बहुत आसानी से इस पैकेट को बना सकते हैं। और देखिए सारे एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं ढेर सारे कार्ड और ये गिरते भी नहीं हैं।
जिस कार्ड की हमें जब ज़रूरत पड़े तब इसमें से हम उसे निकाल कर यूज कर सकते हैं और उसके बाद फिर इसमें आराम से रख सकते हैं। ये सारे कार्ड एक जगह इकट्ठे रहेंगे, खोने का भी डर नहीं रहेगा और ये बहुत बढ़िया से सेफ हो जाएगा। तो दोस्तों, यह टिप्स आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और ये देखने में भी बहुत बढ़िया लगता है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए नए हैं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल बटन भी दबा दीजिएगा जिससे नेक्स्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही हम काम के वीडियो लेकर आते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप के साथ।